कांग्रेस की पुर्व अध्यक्ष सोनिया गांदी और राहुल गांदी के चार्टिट प्लेन की भोपाल के राजा भोज एरपोर्ट पर इमर्जेंसी लेंडिंग हुई है प्लेन में तकनी की खराबी आई थी सोनिया राहुल इस प्लेन से बैंगलूर से दिल्ली जा रहे थे करीब डेड़ घंटे भोपाल एरपोर्ट पर रुकने के बाद दोनों रात 9 बचकर 35 मिनिट पर इंडिको की फ्रैट से दिल्ली के लिए रवाना हो गए राहुल और सोनिया भोपाल एरपोर्ट के वी आई पी लाउंच में रुके रहे इस तोरण भोपाल के कॉंग्रेस नेताओं ने वहाँ पोच कर उनसे मुलाकात की पूर्व केंदरी मंत्री सूरेश पचोरी, कॉंग्रेस विधायक पी सी शर्मा, कुणाल चोधरी, आरिफ मसूद और शोभा ओजा समेत कई कॉंग्रेस नेता एरपोर्ट पर जे थे सोनिया राहुल गांदी मंगलवार को बैंगलोर में वेपक्षी एक्ता की, दूसरा दिन की बैठक में शामिल हुए इसके बाद शाम को नीजी प्लैन से दिल्ली लोट रहे थे बैंगलोर से दिल्ली जाने के लिए विमान भोपाल के एरिस पेस से गुजरता है इस दुरान प्लैन में तक्नी के दिक्कत महस्यस होने के बाद भोपाल में इमर्जनसी लेंडिंग कराए गी सोनिया और राहुल गांदी इंडिगो की फ्लैट से दिल्ली जाने के लिए वियाई पी लाउंच से निकले इस दुरान उनकी डिपाचत सिक्यूरेटी चेकिंग की गई एटीसी सुत्रों के मताबिक जिस प्राइवेट जेट से सोनिया गांदी और राहुल गांदी बैंगलूर से दिल्ली जा रहे थे उसमें प्रेशराइजेशन फंक्शन में पाइलेट को कोई गड़बड़ी पता चली जिसके बाद भोपाल एटीसी से लेंडिंग को लेकर बात की गई इजाजत मिलने पर इमरजेंसी लेंडिंग की गई सोन्या राहुल से मुलाकात के बाद कांगरेस विधायक पीसी शर्मा ने बताया कि जिस प्लैन से वे दिल्ली जा रहे थे उसमें अक्सीजन का कुछ इशू हो रहा था इसलिए यहां लेंडिंग कराई गई बाद में एक्सपर्ट की सला पर वे उस फ्लाइट से न जाकर इंडिगों की रेगुलर फ्लाइट से दिल्ली रवाना होए पीसी शर्मा ने बताया कि चुनाव को लेकर उन्होंने कहा कि कांगरेस करनाटक की तरह युनाइटेड होकल लड़ेगी पीसी शर्मा ने कहा कि हमने उनसे पटवारी भरती परिक्षा घोटाला, सत्पोडा की आग, सीधी का मामला और महांकाल लोग के मामले डिसकस किये हमने उन्हें बताया कि पटवारी भरती परिक्षा मामले में अंदुलन भी क्या गया इतुरान भोपाल के जीला अध्यक्ष को गंभिर चोट आई है वे मिदानता हस्पिटल में एडमिट है भोपाल एरपोर्ट पर रहुल गांधी ने नाश्ता भी किया उन्होंने समोसे की डिमांड की जिसके बाद बेरागर के कॉंग्रेस निता सोनू तोमर से समोसे वे गांधी नागर से समोसे लाए और राहुल गांधी को दिये इसी के साथ बने रही है राजनमा टीवी के साथ धन्यवाद